नमस्कार MP news cast में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ नीलम दुबे। चलिए रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों का।
शत प्रतिशत कोरोना वैक्सीन को लेकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की टीमें गौव गौव जाकर लोगों को वैक्सीनेशन कर रही है, जिसमें सबसे अधिक भागीदारी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में तैनात एएनएम निभा रही है। लेकिन स्वास्थ्य विभाग के द्वारा उनकी सुरक्षा के कोई भी इंतजाम नहीं किए जा रहे हैं, जबकि एएनएम को गौव गौव जहाँ आने जाने के साधन नहीं है, वहाँ पर वैक्सीनेशन के लिए भेजा जा रहा है। गौव में लग रहे कैंप में जिस चिकित्सक की ड्यूटी लगाई जाती है, वो अपनी खाना पूर्ति कर अपनी गाड़ी से भाग आते हैं, लेकिन एएनएम को जबरदस्ती रात्रि होने पर भी वैक्सीन लगाने को कहा जाता है। न तो उन्हें आने जाने का साधन उपलब्ध कराया जाता है और न ही उन्हें ओवर समय का पैसा दिया जाता है। अगर वो इसकी शिकायत चिकित्साधीक्षक मऊरानीपुर से करती है तो उन्हें वो उल्टा धमकाते हैं व नौकरी से निकाले जाने तक की धमकी देते हैं, जिससे गुस्साए एएनएमओ का सब्र डूब गया और उन्होंने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर चिकित्साधीक्षक के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। उन्होंने बताया कि उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, उसके बाद भी समय पर कैंपों पर पहुंचकर अपनी ड्यूटी निभा रही है तथा शत प्रतिशत वैक्सीनेशन भी कर रही है, लेकिन वैक्सीन बचने के बाद भी चिकित्साधीक्षक जबरन उन्हें रात्रि के समय दूसरे गाँव में जाकर वैक्सीनेशन करने का दबाव बनाते हैं, जबकि एएनएम महिलाओं की सुरक्षा व आने जाने के लिए कोई भी साधन उपलब्ध नहीं कराया जाता, जिससे उन्हें जबरन ऑटो कर रात के अंधेरे में गाँव से घर आने के लिए मजबूर होना पड़ता है। इसी को लेकर एएनएमओ ने बताया कि 22 सितंबर को ग्राम मढवा में कोविड वैक्सीनेशन के लिए टीम गई थी। टीकाकरण के बीच में ही लगभग 10 से 15 लोग शराब पीकर आए और सभी कर्मचारियों के साथ अभद्र व्यवहार करते हुए सभी कर्मचारियों को प्राइमरी स्कूल के एक एक कमरे में बंद कर दिया, जिससे वैक्सीन लगने में प्रभावित हुआ। शाम पाँच बजे के बाद टीकाकरण का कार्य बिना सुरक्षा के शुरू हुआ। मुख्य चिकित्साधिकारी, नोडल अधिकारी, जिलाधिकारी व उप जिलाधिकारी को भेजे गए ज्ञापन में उन्हें कैंप में सुरक्षा दिलाए जाने व तानाशाहपूर्ण रवैया अपनाने वाले चिकित्साधीक्षक आरजी शंखवार को स्वास्थ्य केंद्र से हटाए जाने की मांग की। मऊरानीपुर से महेंद्र सिंह की रिपोर्ट।
सर गाँव के ही आदमी थे सारे।
को लेके पहले आपने नहीं तो इस सबको लेके पहले कभी कहा है आपने एस डी एम साहब से?
नहीं सर हमने कभी नहीं कहा।
ऐसा सर कभी हुआ ही नहीं।
यानी रात ज़रूर हो जाती है हम लोगों को लेकिन इस तरह से कभी नहीं हुआ हम लोग।
क्या नाम है आपका?
रजनी वर्मा
क्या है आप?
A N M.
क्या समस्या है आपकी?
ये समस्या है कि ड्यूटी भी रात तक करवाते हैं और अगर ना करो तो सात वो संविदा से हटाने की भी धमकी देते और सीधे बोल देते कि नौकरी ना करो अगर नहीं करनी तो काम करना पड़ेगा चाहे रात के हो पूरा चाहे जब वो काम पूरा चाहिए।
कौन देता है धमकी?
सर शंकवार सर।
अच्छा शंकुमार जी।
हम्म। और वेतन काटने की धमकी देते हैं। हैं और दस ग्यारह बजे रात तक काम भी करवाते हैं। हैं और संविदा से हटाने का भी।
नहीं, गाँव के कुछ नहीं मिलता और साधन भी नहीं देते कुछ भी। नहीं, अपनी व्यवस्था स्वयं करो, चाहे रात में आओ चाहे जैसे आओ, साधन कभी नहीं जाता।
नाम है आपका?
वंदना भदौरिया A N M.
क्या है आप? क्या समस्या है आपकी बताइए।
मेरी ये समस्या है कि हम लोगों को हमेशा कहा जाता है एक जगह वैक्सीनेशन होता है वहाँ पूरी नहीं होगी दूसरे गाँव जाना होगा चाहे दस बज जाए चाहे ग्यारह बज जाए पूरी दवाई ख़त्म करके आना है।
कितने बजे से कितने बजे तक की ड्यूटी है आप लोगों की?
हम लोगों की दस से चार।
तो कितने बजे तक काम कर रहे हैं आप लोग?
अब हम लोग कर देते हैं दस और ग्यारह बजे तक अगर डोज ख़त्म नहीं हुई तो।
तो आपके साथ क्या हो गया पर?
हम लोगों के साथ ये हुआ हम लोगों को मड़वा भेजा गया। हम लोगों ने कहा था कि डोज हमारी बची है हम लोग कर, कल काम कर देंगे। लेकिन सर ने कहा नहीं आपको ख़त्म करके आना है तभी आना ना आना नहीं। तो हम लोगों ने कहा मड़वा हम नहीं जाएँगे इंटीरियर में पड़ता है। तो और लेडीज़ पूरी अकेली थी तो हम हाँ वहाँ पे घटना हो गई।
कुछ घटना हो गई क्या वहाँ?
जेंट्स कोई नहीं था बहन जी लोगों को कमरे में बंद कर लिया था और हम लोगों टैक्सी में थे तो टैक्सी घेर ली थी उन लोगों ने। एक बहन जी का हाथ भी पकड़ लिया था गाँव के लोग थे सारे।
कौन लोग थे? क्या नाम है आपका?
कविता।
क्या समस्या हो गई है आपके साथ?
हम लोगों का सर टाइल में कल कोविड नाइन्टीन का टीकाकरण था तो हम लोगों का तीन बजे कल कंप्लीट हो गया।
जी। जी।
प्रधान जी ने हम लोगों को हंड्रेड परसेंट का लेटर भी बना के दे दिया।
ठीक है।
तो हम लोगों ने सब आदि वो मतलब सब लोग इकट्ठे हो गए कि निकल जाएँगे, लेकिन इधर से शंकुआ साहब ने फ़ोन किया कि नहीं, सारी डोज ख़त्म करके आने। अस्सी परसेंट मतलब उधर पे हो गया था पूरा हंड्रेड परसेंट और बाकी जो कुछ डोज बची थी सौ डोज तो वो कह रहा नहीं पूरी हंड्रेड परसेंट करके पूरा ख़त्म करके हम लोगों ने कहा पूरा हो गया। तो कह रहा नहीं और अगल बगल के गाँव में जाओ और पूरा ख़त्म करके ही आओ, चाहे रात के नौ बजे या दस बजे। तो हम लोगों को ने बोला कि मड़वा जाओ। अब मड़वा में भी वैक्सीन लगी नहीं, उधर पे बारह सौ डोज चाहिए, वो सौ डोज थी। तो उधर हम लोगों गाँव में गए तो वो सौ आदमियों ने अब वो मतलब हमला कर दिया हम लोगों के ऊपर शराब पीकर। तो हम लोगों ने सब लोगों को एक कमरे में बंद कर लिया।
क्या आप लोगों को?
हाँ सब नहीं, हम लोग फिर एक कमरे में बंद हो गए आंगनबाड़ी के घर में सब लोग।
क्या है आप ए एन एम?
हाँ एन एम है।
सर आप लोगों ने क्या किया?
फिर सर पुलिस वालों को फ़ोन किया उधर पे तो फिर उधर की जब पुलिस आई उधर पे लहचूरा थाने से, तब हम लोगों को बाहर निकलवाया तो हम लोग घर निकले।